गुड मॉनिंग दोस्तो तो हम पहुंच चुके हैं आज सुन्दर नगर यह है मारा रूम सुन्दर नगर में और देख सकते हैं आप नीचे सुन्दर नगर का बाजार है अभी हम आए हैं लेंटर पे धूप सेकने के लिए आए थे लेकिन अभी विल्कुल भी धूप नहीं लगी है क्योंकि धूंद उठ रही है अभी नीचे से तो बादल काफी जादा है इसी वज़ा से जो है धूप आज बिल्कुल भी नहीं है तो देखेंगे थोड़े देर बैठेंगे यहां पर दिखातेते हैं आपको व्यूप सामने जंगल ही है और यह कलोनी है यह नीचे क और यह जंगल है पिछे यह लेंटर काफी खुला लेंटर है और दिन को जाएंगे हम महा माया टेमपल तो मिलते हैं वहां पर महा माया टेमपल दिखाएंगे आपको दोस्तों तो हम पहुंच चुके हैं महा माया टेमपल और कुछ इस तरह से मंदिर है महा माया का और देख सकते हैं पुरा-पुराना स्टाइल है मंदीर का ऐसा लगता है हम किसी महल में आचुके हैं राजा-महराजाओं के टाइम का यह मंदीर है बहुत ही ज्यादा मान्यता इस मंदीर की मानी जाती है जो भी सचे दिल से मन्नत यहां मांगे वो जो है माता रानी पूरी करती है तो यहां से सडक है निचे, बसीज जाती है बिजार के लिए, लकिन हम पैदल ही जाएंगे, मंदीर के बाद हम बाजार जाएंगे, थोड़ा सा सामान लेना है हमें, यह निचे बाजार है, और कुछ इस तरह से है मंदीर का गेट, बहुत ही सुन्दर मंदीर है, बाहर से इतना ख कुबशुती से अंदाजाया लगा सकते हैं वाव ! बहुत ही सुन्दर मंदिर कितना खुला परिशर है इसका देख सकते हैं आप कितना अच्छा कलर किया हुआ इसको बीच में पता नहीं किस चीज का भृक्ष्ष है यह अग जीख सकते हैं आप मनदिर यह में गेट है और चारों तरब से इसको बंद किया है बॉंडरी लगाई हुई है देख सकते हैं मंदिर फुलवारियां है यहां पर और यह बिक्ष है बहुत ही अच्छी खुसू इस बिक्ष से आ रही है पुजारी यहों से पता करेंगे हम कि किस चीज का बिक्ष है और यह मैं देख सकते हैं मंदिर कितना सुन्दर इसको बनाया हुआ है और मौसम आज कापी तवावना है दो हम जायेंगे मंदिर जाते हैं मंदिर कितना सुन्दर बनाया है इसको मैं जो है यहां अपनी कजन के साथ आई हूँ तो अभी हम जाएंगे मंदिर कैसी है माता जी की मूर्ती सब देखेंगे और आपको भी दिखाएंगे देखें मंदिर का अंदर वाला परिसर भी काफी सुन्दर है और काफी खुला है नंदी बैल जी और सामने है सिवलिंग जय भुले नाथ बहुत ही सुन्दर सिवलिंग है और साथ में है गणपती जी इनको भी परनाम और साथ है अनुमान जी इनको भी हमारा परनाम बहुती अच्छी मूर्तियां बनाई हुई है और उनको डेकुरेट भी बहुत अच्छे से किया है यह माता माया जै माधादी मैंने पहली बार यहां पर विजिट की है और देखिए गरुड कहते हैं कि जब माता रानी का बुलाबा आता है तब ही आप आते हैं तो साइदा जैसा ही हुआ होगा यह बिश्ण बगवान और लक्समी जी है और देखिए अंदर से मंदिर का व्यू बहुती खुला है तो आज मातारानी का बुलाबा आया था तो हम भी मातारानी के दर्सन के लिए यहां आ गए जब मेला होता है तो यहां पर काफी ब्यूड़ोती है और यह है राजा लक्षमन सेंजी सुकेत के अंतिम राजा जिनों ने इस मंदिर को बनवाया था 1931 इसपी में कि और एख चंपा का ब्रिक्स है यहां के लोगों से बाठीत के बाल हमें पता चला कि प्रिक्स हैं हमें देख सकते हैं यहां फूल वारियां कितने अच्छे अच्छे फूल खिले हुएं यहां पर वाँ ऐसे फूल हमारे घर में भी हैं और देखिए इस पेल की खुस्बू ने चारों तरफ बहुत अच्छी खुस्बू भी खेरी है और इस तरह से हैं मंदि कितना सुन्दर है और अब हम जा रहे हैं बाहर और यह है जब हम बाजार की तरफ से आते हैं तो उस साइट से इस तरह से गेट है और पार्किंग के लिए भी जगह हैं काफी है इस तरह से भी दिखता है सामने वाले गेट से देखे बहुत ही अच्छी निकासी की गई है अब हम जा रहे हैं बाजार तो हमने सिरियों का सहरा लिया है ताकि जल्दी पहुंचे सडक से जाएंगी तो काफी देर लगेगी यह सौटकट रास्ता है नीचे को हमने लेना है हीटर नीचे जाके सौब से तो आगे देखेंगे कि या मैं मिलेगी यहां पर जो हमें चीज़े लेनी है या नहीं हमने जो है हीटर ले लिया है और इस तरह से है बाजार कि यह लोगोंने धनिया उगाया है इधर सोच रहे हैं हम भी उखार लें थोड़ा सा पर ऐसा नहीं करेंगे और देखेंगे अब मैं अपने ब्लॉग का एंड करूंगी अब मैं अपने ब्लॉग का एंड करूंगी झाल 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 झाल